बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार को लेकर उदयपुर में प्रदर्शन, व्यापारियों ने बाजार बंद रख कलेक्ट्रेट के बाहर की नारेबाजी। बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमले के विरोध में आज उदयपुर में हिंदू संगठनों की ओर से स्वैच्छिक बंद का आह्वान किया गया। इसके तहत उदयपुर शहर में सुबह कलेक्ट्रेट के बाहर हिंदू संगठनों ने प्रदर्शन करते हुए नारेबाजी की। संगठनों के विरोध को देखते हुए यहाँ पर पुलिस बल तैनात किया गया। सुबह करीब 11 बजे तक शहर के बाजारों में दुकानदार नहीं पहुँचे और कई दुकानदार इस प्रदर्शन में शामिल हुए। शहर के बापू बाजार से लेकर मंडी में कई दुकानें खुली थी तो कई दुकानें 11 बजे तक बंद रही। इसी तरह शहर के उपनगरीय इलाकों में भी कई जगह स्वैच्छिक बंद के चलते कुछ समय कुछ दुकानदारों ने अपना व्यापार बंद रखा और कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन में शामिल हुए। जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में हिंदू संगठनों ने प्रदर्शन करते हुए ज्ञापन सौंपे। उदयपुर जिले के झाड़ोल में 11 बजे तक बाजार बंद रखते हुए व्यापारियों ने उपखंड अधिकारी को ज्ञापन सौंपा। यहाँ कलेक्टर के बाहर बड़ी संख्या में अलग अलग हिंदू संगठनों के पदाधिकारी और कार्यकर्ता पहुँचे और प्रदर्शन किया। संगठनों ने नारेबाजी करते हुए अपना विरोध जताया। पदाधिकारियों ने वर्तमान में बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमले की निंदा करते हुए कड़े शब्दों में विरोध दर्ज कराते हुए निंदा की। इससे पहले सुबह टाउन हॉल में इन संगठनों के कार्यकर्ता जुटे और कलेक्ट्रेट पहुँचे। कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन करने के बाद में राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल, मुख्यमंत्री के नाम का ज्ञापन दिया गया।